हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel target CivilServices में। आज है 28 October और 28 October से जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन बनेंगे सारे क्वेश्चन को इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। और साथ ही दोस्तों इन Current Affairs के क्वेश्चन से जो भी एक्स्ट्रा फैक्ट बनेंगे उन्हें भी हम देखने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे जो लास्ट क्लास में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि किस देश में स्थित माउंट एसो नामक ज्वालामुखी में बड़ा विस्फोट हुआ है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो माउंट एसो है यह स्थित है जापान देश में। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन टू। और ये जो माउंट एसो है इसमें दोस्तों बहुत बड़ा विस्फोट हुआ है, इसीलिए ये चर्चा में रहा था। करेक्ट आंसर क्या हो गया यहाँ पे ऑप्शन टू। यहाँ पे हम दोस्तों बात कर रहे हैं ज्वालामुखी मतलब वॉल्केनो की, तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट ज्वालामुखी देख लेते हैं। जैसे कि हम बात करें विश्व का जो सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है उसका नाम क्या है, तो ये किलामू है। और नेक्स्ट हम बात करें स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी की, जिसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ भी कहते हैं। अगला है दोस्तों कि विश्व का जो सबसे ऊंचा ज्वालामुखी है उसका नाम क्या है, तो ये माउंट कोटोपैक्सी है। और यहाँ पे हम बात करें कि लंबे समय तक शांत रहे विस्फोट होने वाले ज्वालामुखी को क्या कहा जाता है, तो इसे प्रसुप्त ज्वालामुखी कहते हैं। और नेक्स्ट पॉइंट है कि ये जो बैरन द्वीप है यह भारत में स्थित है और यह भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। और लास्ट पॉइंट है कि विश्व का जो सबसे विशाल ज्वालामुखी है उसका नाम क्या है, तो ये मोना लोआ ज्वालामुखी है जो कि हवाई द्वीप में स्थित है। तो ये सभी इंपोर्टेंट पॉइंट है वॉल्केनोस जो आपको याद रखने हैं। और अब दोस्तों स्टार्ट करते हैं कल के क्वेश्चन का रिवीजन। फर्स्ट क्वेश्चन है कि रेटिंग एजेंसी आईसीआरए के नए प्रबंधक निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बने हैं, तो ये बन गए दोस्तों रामनाथ कृष्णन। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन की छप्पनवीं राष्ट्रीय क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप 2022 की मेजबानी कौन से राज्य करेगा, तो इसकी मेजबानी करने वाला है दोस्तों नागालैंड। यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड। अगला क्वेश्चन है कि किस देश ने सी जी एन ट्वेंटी वन नामक एक नए उपग्रह का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया है, तो ये प्रक्षेपण किया था दोस्तों चाइना ने। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारतीय नौसेना के कमांडर सम्मेलन 2021 के दूसरे संस्करण का आयोजन कहाँ पर हुआ है, तो इसका आयोजन हुआ है दोस्तों नई दिल्ली में। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। क्वेश्चन है कि भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह का बावनवा संस्करण किस राज्य में आयोजित होगा, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह है इसका बावन संस्करण आयोजित होने वाला है गोवा राज्य में। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन फोर। अगला क्वेश्चन है कि विश्व पोलियो दिवस 2021 कब मनाया गया है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि प्रतिवर्ष विश्व पोलियो दिवस 24 October को मनाया जाता है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने शिक्षा के स्तर को बढ़ावा देने के लिए मुफ्त शिक्षा योजना की शुरुआत की है।
तो इसकी जो शुरुआत है वो की है दोस्तों हरियाणा राज्य ने। यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन वन। और रिवीजन का लास्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में यूनाइटेड स्टेट ग्रैंड प्रिक्स 2021 का जो खिताब है वो किसने जीता है? तो इस खिताब को जीता है दोस्तों मैक्स वेरस्टेपन ने। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। और अब दोस्तों स्टार्ट करते हैं 28 October से जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन बनते हैं सारे क्वेश्चन को हम डिटेल में समझेंगे। और अभी तक आपने हमारे लेक्चर को लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक जरूर कर दे, शेयर भी कर दे। अगर आप पीछे पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर करें। और सभी बच्चों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जो क्वेश्चन ऑफ the day रहता है आपके लिए उसका जवाब जरूर कमेंट सेक्शन में कीजिए, क्योंकि ये आने वाले एग्जाम में आपसे जरूर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। तो पहला क्वेश्चन है कि किस देश में खुदाई के दौरान विश्व का सबसे विशाल प्राचीनतम शराब खाना मिला है? तो ये मिला है दोस्तों इसराइल में। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। तो इसराइल में विश्व के सबसे पुराने और सबसे विशालकाय शराब फैक्ट्री की खोज की गई है। और दोस्तों यह अब तक के विश्व में जितने भी शराब कारखाने हैं उनकी खोज में यह सबसे विशालतम पाया गया है। तो याद रखना ये कौन से देश में स्थित है? तो इसराइल में। तो यहाँ पे हम दोस्तों बात कर रहे हैं इसराइल की, जिसकी राजधानी है जेरूसलम, और यहाँ की जो करेंसी है वो इजरायली सेकेल है। और वर्तमान में इसराइल के प्रधानमंत्री का नाम क्या है? तो ये नफ्ताली बेनेट है। और नेक्स्ट हम बात करें दोस्तों कि इसराइल के राष्ट्रपति का नाम क्या है? तो इसाक हरजोग है। और इसराइल की जो संसद है उसका नाम क्या है दोस्तों? याद रखना है आपको, नेसेट है। नाम याद रखना है ये क्या है? तो नेसेट। काफी बार एग्जाम में भी ये पूछा गया है कि इसराइल की जो संसद है उसका नाम क्या है? तो ये नेसेट है। और अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन की भारत में आयोजित राष्ट्रीय अंतर धार्मिक सम्मेलन की जो मेजबानी है वो किस शहर ने की है? तो इसकी मेजबानी की है नागपुर ने। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। तो आपको याद रखना है कि भारत में आयोजित पहली राष्ट्रीय अंतर धार्मिक सम्मेलन मतलब नेशनल इंटर रिलीजियस कॉन्फ्रेंस की जो मेजबानी है वो किस शहर ने की है? तो नागपुर ने। तो राइट आंसर हो गया यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन टू। तो लोकमत मीडिया ग्रुप द्वारा नागपुर में पहली बार राष्ट्रीय अंतर धार्मिक सम्मेलन का आयोजन किया गया है। और इस सम्मेलन की जो थीम है वो क्या है दोस्तों? तो global challenges to communal harmony and role of India, ये इसकी थीम है। और इस कार्यक्रम के लिए विभिन्न धर्मों के कई आध्यात्मिक नेताओं को वक्ताओं के रूप में आमंत्रित भी किया गया था। तो याद रखना यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन टू नागपुर। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन है दोस्तों कि बीसीसीआई द्वारा 2022 इंडियन प्रीमियर लीग में कौन सी दो नई टीमें को शामिल किया है? तो ये शामिल किया है दोस्तों अहमदाबाद और लखनऊ को। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, उपयुक्त दो और तीन दोनों।
तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि अहमदाबाद और लखनऊ दो नई टीम है जो 2022 से इंडियन प्रीमियर लीग मतलब आईपीएल में हिस्सा लेगी। और मैं आपको बता दूँ कि अब प्रतियोगिता में जो टीमों है उसकी संख्या दोस्तों आठ से बढ़कर कितनी हो जाएगी? दस हो जाएगी। कि ये जो लखनऊ टीम है इसके मालिक कौन है? तो ये आरपी संजीव गोयनका ग्रुप है। और यहीं पे हम बात करें दोस्तों अहमदाबाद टीम की, तो इसके मालिक है सीवीसी कैपिटल पार्टनर्स, ये आपको याद रखना है। तो राइट आंसर क्या हो गया यहाँ पे? ऑप्शन फोर उपयुक्त दो और तीन, मतलब अहमदाबाद और लखनऊ यहाँ पे करेक्ट आंसर है। और अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और आपको दोस्तों मैं बता दूँ कि हमारे चैनल मतलब टारगेट CivilServices पर daily Madhya Pradesh current affairs और डेली नेशनल Current Affairs किया जाता है। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब भी कर ले और शेयर और लाइक भी जरूर करें। तो क्वेश्चन है कि भारतीय मूल की अनीता आनंद को निम्न में से किस देश की नई रक्षा मंत्री बनाई गई है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि ये जो अनीता आनंद है इन्हें कनाडा की नई रक्षा मंत्री बनाई गई है। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन वन। और आप देख सकते हो ये है अनीता आनंद जो कि एक भारतीय मूल की है। यहाँ पे राइट आंसर क्या बताया मैंने आपको? ऑप्शन वन कनाडा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि ये जो अनीता आनंद है यह लंबे समय से कनाडा के रक्षा मंत्री रहे भारतीय मूल के हरजीत सज्जन सिंह की जगह लेगी और वे कनाडा की पहली हिंदू और देश की दूसरी महिला रक्षा मंत्री भी होगी। और मैं आपको बता दूँ कि ये जो अनीता आनंद है इनसे पहले कनाडा की एकमात्र महिला रक्षा मंत्री कौन रही थी? तो ये पूर्व प्रधानमंत्री किम कैंपबेल थी, जिन्होंने उन्नीस सौ तिरानवे में 4 जनवरी से 25 जून तक मतलब छह महीने के लिए यह पद संभाला था। तो आपको याद रखना है यहाँ पे कि अनीता आनंद को कनाडा देश की रक्षा मंत्री बनाया गया है। और अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है दोस्तों कि निपुण भारत मिशन को लागू करने के लिए किस समिति का गठन किया गया है? तो मैं आपको बता दूँ कि ये जो निपुण भारत मिशन है इसे लागू करने के लिए नेशनल स्टीयरिंग कमेटी का गठन किया गया है। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन वन। तो सरकार ने निपुण भारत मिशन को लागू करने के लिए राष्ट्रीय संचालन समिति मतलब नेशनल स्टीयरिंग कमेटी की स्थापना की है। और इस समिति की जो अध्यक्षता है वो किसने की है दोस्तों? तो केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी ने इसकी अध्यक्षता की है। यहाँ पे हम दोस्तों बता दें आपको कि 25 October 2021 को निपुण भारत मिशन लागू करने के लिए एक राष्ट्रीय संचालन समिति मतलब नेशनल स्टीयरिंग कमेटी का गठन किया गया था। और ये जो निपुण है इसका फुल फॉर्म क्या है यहाँ पे? तो national initiative for proficiency in reading with understanding and numeracy, ये आपको फुल फॉर्म भी याद रखना है। तो करेक्ट आंसर क्या हो गया यहाँ पे? Option one, national steering committee. और साथ ही दोस्तों आपको याद रखना है कि ये जो निपुण भारत मिशन है इसे लागू करने के लिए इस समिति का तो गठन कर दिया है, लेकिन इसके उपाध्यक्ष कौन है? तो यह है शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी इसकी उपाध्यक्ष है। और अध्यक्ष का नाम याद रखना है धर्मेंद्र प्रधान जी है। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
तो अगला क्वेश्चन है कि चौरानवे अकादमी पुरस्कार के लिए कौन सी फ़िल्म को भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में चुना गया है? कुझंगल फ़िल्म को भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में चुना गया है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। तमिल भाषा की ड्रामा फ़िल्म कुझंगल को को चौरानवे अकादमी पुरस्कार के लिए भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में चुना गया है। तो याद रखना दोस्तों, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन थर्ड कुझंगल। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि पंजाब नेशनल बैंक का नया कार्यकारी निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया है दोस्तों कल्याण कुमार को। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। और आप देख सकते हो ये है कल्याण कुमार, जिन्हें पंजाब नेशनल बैंक का नया कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि जो पंजाब नेशनल बैंक है, इसके नए कार्यकारी अधिकारी कौन बन गए हैं? तो कल्याण कुमार। और ये जो कल्याण कुमार है, इनको बैंकिंग कंपनी अधिनियम 1970 बोर्ड के तहत बैंक में पद ग्रहण करने की तारीख से तीन साल की अवधि के लिए या फिर अगले आदेश तक जो भी पहले हो, तब तक के लिए इन्हें नियुक्त किया गया है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि पंजाब नेशनल बैंक के जो नए कार्यकारी निदेशक है वो किसे नियुक्त किया है? तो कल्याण कुमार को। और अब चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश ने संरक्षण और शोषण पर एक राष्ट्रीय कानून बनाया है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि हाल ही में चाइना ने संरक्षण और शोषण पर एक राष्ट्रीय कानून बनाया है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन थर्ड। तो नए सीमा कानून का समय महत्वपूर्ण है क्योंकि चीन वास्तविक नियंत्रक रेखा मतलब एलएसी की यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, पर भारत के साथ लगातार संघर्ष कर रहा है। कि रिपोर्ट के मुताबिक दोस्तों, क्षेत्रीय तनाव के बीच राष्ट्रीय सुरक्षा बनाए रखने और कानूनी स्तर पर सीमा संबंधी मामलों के प्रबंधन के उद्देश्य से यह नया कानून बनाया गया है। तो आपको याद रखना है कि ये जो संरक्षण और शोषण पर एक राष्ट्रीय कानून बनाया है या किस देश ने बनाया है, तो चीन ने। और यहाँ पे दोस्तों हम बात करें मैप में चाइना की, जिसकी राजधानी क्या है? बीजिंग है। और आज का लास्ट क्वेश्चन कि भारत निर्वाचन आयोग ने किस ऐप को लॉन्च किया है? तो, तो मैं आपको बता दूँ कि ये जो भारतीय निर्वाचन आयोग है, इन्होंने दोस्तों गरुड़ ऐप को लॉन्च किया है। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। तो भारतीय निर्वाचन आयोग ने सभी मतदाता केंद्रों की डिजिटल मैपिंग के लिए गरुड़ ऐप को लॉन्च किया है। करेक्ट आंसर क्या हो गया यहाँ पे? Option third. और यहाँ पे दोस्तों हम बात करें कि ये जो भारत निर्वाचन आयोग है, इसका गठन कब किया गया था? तो 25 जनवरी 1950 को। और भारत निर्वाचन आयोग का जो मुख्यालय वो कहाँ पर स्थित है? तो नई दिल्ली में। और भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो ये सुशील चंद्रा है। तो ये आपको सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है तो भारतीय निर्वाचन आयोग से। और अब दोस्तों हम बात करेंगे आज के क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो इसका सही जवाब आपको सभी को देना है। तो फीफा रैंकिंग 2021 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? और यहीं पे दोस्तों आपको बताना है कि जो भारत है उसकी रैंक क्या है, इसका भी जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। तो आज का लेक्चर यहीं पर एंड होता है। अगर आपको हमारा लेक्चर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर करें। Thank you so much guys for watching this video. Bye bye, take care.